Hello everyone, good morning. Swarupa blog में आप सभी को स्वागत है। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ ठीक हो। अभी से एक न्यू ब्लॉग शुरू किया और आज का ब्लॉग में क्या है, आज बना रही हूँ rasgulla. बहुत दिन से ना सोच रही थी बनाना है बनाना है, लेकिन नहीं बना पा रही थी, तो आज फाइनली मैंने बना लिया। तो बस दूध को ना पनीर जैसे बनाते हैं ना ऐसे मैं बना ली थी। उसके बाद अच्छा से मिला लेना है और उसमें ना मैं तीन चार चम्मच डाल दिया था मैदा, और मैदा डाल के ना पनीर को जैसे आटा गूंदते हैं ना ऐसे गूंद लेना है और बहुत अच्छा से एकदम मुलायम करके फिर छोटा छोटा ऐसे बना लेना है और गोल गोल करके rasgulla जैसे बनाना है। लेकिन आपको जितना बड़ा बनाना है उतना बड़ा आप बना सकते हो। और जैसे चीनी का जो पानी है ना उसमें जब डालेंगे तो डबल हो जाता है, तो इसका हिसाब से ही गोल बनाना है। ज़्यादा बड़ा बनाओगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, मीडियम साइज़ बिल्कुल ठीक है। तो अभी क्या ना, मैं जब ये बना रही थी उसका बीच में मेरा बेटी का टाइम हो गई थी, तो मैं चली गई थी लेने, क्योंकि मैं जब स्कूल में जाती हूँ ना बेटी को छोड़ने तो एक डेढ़ घंटा बैठ के मैं आती हूँ, तो उसमें टाइम निकल जाता है। फिर आने के बाद एक दो काम करते करते दोबारा फिर टाइम हो जाता है लेने के लिए बेटी को। तो मैं लेके आ गई थी, उसका बीच में ना बेटा को दे के गया था, तू ना अच्छा से गोल गोल बना के रखना और उसके बाद मैं आके ये चाशनी में डाल दूँगी। तो मैं बस वही किया जैसे मैं शुभम को बता के गया था, अच्छा से कर दिया था। और मैं आते ही ना एकदम चाशनी में डाल दिया। देखा कैसे डबल हो रहा है, ऐसे ही डबल हो जाता है। लेकिन ये rasgulla बनाने के लिए ना और बड़ा पतीला होता ना तो और अच्छा होता। ये जैसे फूल रहा था ना तो फूलने के लिए जगह नहीं मिल रहा था, तो इसीलिए छोटा छोटा ही बन गया। तो इसका बीच में मैंने चावल भी बिठा दिया था। और मेरा बेटा और बेटी का ना आलू का भरता सच में पागल बना दिया। डेली आलू उबालो और भरता बनाओ, और मैं अलग अलग बनाती हूँ ना, डेली एक जैसे आलू का भरता मैं बनाती नहीं हूँ, बस इसीलिए और मांगते हैं। तो अभी मैं जो है ना कारपेट मैंने उठा के धूप में डाल दिया था, तो अभी तक मैं कारपेट लगाया नहीं, अभी लगाएंगे, लेकिन टाइम नहीं मिल रहा है आजकल। बेटी के बेटी के वजह से ना और थोड़ा ज़्यादा बिजी हो गई। सुबह से लेके साढ़े ग्यारह बारह बजे तक ना बेटी का टाइम देना पड़ रहा है। और उसका बीच में जब मैं छोड़ के आ रही हूँ तो इतना काम मुझे दिखाई दे रहा है ना, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा है मतलब बैठने के लिए। तो अभी आ, मेरा ना rasgulla 20 मिनट तक अच्छा से उबाला है। उसका बीच बीच में मैंने खोल के थोड़ा सा घुमा घुमा के दिया था और अच्छा से हो गया है रेडी। और अभी ना बनाना है मशरूम दोपहर में, तो अभी बस मशरूम मैं पहले धो के काट के उबाल लेती हूँ, उसके बाद मैं बना लूँगी। और rasgulla का ना मैं पाँच के जी दूध उबाला था। पाँच के जी दूध उबालने के बाद जो पनीर बनाया इसका इतना मिठाई बन गया था, बहुत सारा मिठाई बन गया था। और जो पाँच के जी दूध था ना उसमें मैं चार चम्मच डाला था मैदा, चार चम्मच भर के मैदा डाला था। और उसमें जो मेरा जो हरा हरा कलर की कटोरी है ना, वो कटोरी का ढाई कटोरी मैंने चीनी डाला था, उससे डबल मैंने पानी डाला था। तो बस उसमें मेरा अच्छा से बन गया। और मीठा बहुत अच्छा हो गया था क्योंकि मेरा जो हरा कलर की कटोरी है ना, वो इतना छोटा भी नहीं है, बड़ा है और पूरा भर भर के मैंने चीनी डाला था, ढाई कटोरी। तो अभी बस मेरा rasgulla तो हो गया रेडी, लेकिन अभी जो मशरूम बन रहा है ना, मशरूम में मैं डाल दिया था जीरा, उसके बाद डाल दिया प्याज और फिर मशरूम डाला, फिर वही है अदरक, जीरा, लहसुन सब कुछ डाल दिया। और आज किसके साथ बना रही हूँ आप सभी को दिखाई दे ही रहा है ना, मैं प्याज के पत्ता के साथ बना रही हूँ। और सच में इतना अच्छा बना था ना प्याज के पत्ता के साथ, बहुत ज़्यादा ना टेस्टी बन गया था। और सच में मैं प्याज के पत्ता के साथ ना पहली बार बनाया मशरूम, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा था। तो अभी तो ठंडी का मौसम जा ही रहा है तो प्याज का पत्ता भी अभी कहाँ मिलेगा, जो हम लगाया था ना वो अभी हो रहा है, लेकिन पता ही नहीं था जितना टेस्टी बन जाता है, नहीं तो मैं बहुत बार बना लेती। बस अभी अंडा फ्राई करना है मेरा। ये जो मशरूम प्याज के पत्ता का है ना, ये वाला सब्जी बन के हो गया था रेडी। अभी बेटा और बेटी के लिए अंडा का ऑमलेट बनाना है। आलू का जो भरता बनेगा ना, आज थोड़ा अलग बनाऊंगी। आलू को ना एकदम फ्राई करूंगी प्याज के साथ, कढ़ाई में फ्राई करके फिर भरता बनाऊंगी। ये भी बहुत टेस्टी लगता है। और मेरा बेटा और बेटी ना डेली मतलब दोपहर में आलू का भरता बनाओ, आलू का भरता बनाओ कर रही है, तो मैं क्या ही करे, समझ नहीं आ रहा है। ऐसे तो हमारा घर में सभी को पसंद है, लेकिन फिर भी कोई भी खाना डेली डेली अच्छा नहीं लगता ना। दो दिन लगातार मैं बना रही हूँ। तो आज मैं सोच रही थी प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ और उसके बाद ना बेटी के लिए थोड़ा सा उठा के रखूँगी और इसमें डालूँगी ब्लैक पेपर। बहुत अच्छा मतलब खुशबू आता है ना, जैसे आलू का भरता बनाओ ना, इसमें थोड़ा सा डाल दो ब्लैक पेपर, बहुत अच्छा लगता है। तो मैं अभी डालूंगी, पहले प्याज फ्राई हो जाए उसके बाद बेटी के लिए मैं उठा देती हूँ, फिर डालूंगी। और आलू को ना बहुत टाइम तक मैंने फ्राई किया था, उसके बाद भरता बनाया और बहुत अच्छा लगता है ऐसे वाला भरता, तो मैं बना दिया था। अभी ना मैं दोनों को खाना दे देती हूँ और उसके बाद मैं दूसरा काम करूँगी। थोड़ा बहुत बर्तन है धुलाई करना है। और मेरा परी के लिए मैं खाना पहले दे के आ गई थी, अभी सुबह को दे देते हैं। और अभी ना थोड़ा ही बर्तन है, ज़्यादा नहीं है, क्योंकि खाना बनाते बनाते ना मैंने बर्तन धुल लिया था और बहुत सारा बर्तन हुआ था rasgulla बनाने के लिए। अभी ना rasgulla पूरा ठंडा हो गया तो अभी फ्रिज में रख देते हैं दो ढाई घंटे के लिए। उसके बाद शाम को जिसको जिसको देना है मैं सबको टिफ़िन में डाल डाल के दे दूँगी। तो बस देने के लिए मैं बनाई थी, इसीलिए इतना ज़्यादा बना दिया। तो अभी देखो बेटी को खाना खिलाना है और इतना बदमाशी कर रही है। स्कूल से आते ही बोलते हैं मोबाइल दे दो, बहुत टाइम हो गया मैं मोबाइल नहीं देखा, तो मोबाइल देखने बैठ जाती है। तो अभी खाना खाने के बाद ना मेरा सुबह हम एक डेढ़ घंटा बैठते हैं, उसके बाद ना किचन में दोबारा फिर आ जाते हैं कुछ ना कुछ बनाने के लिए। तो अभी लस्सी बना रहा है और लस्सी में इतना गाढ़ा, थोड़ा सा भी ना पानी नहीं डालते हैं, एकदम गाढ़ा लस्सी पिएगा अभी।
थोड़ा सा मुझे देंगे थोड़ा सा वो पी लेगा। थोड़ा नहीं, एक गिलास वो खुद पी लेगा, थोड़ा सा मुझे देता है। तो अभी देखो मैं फ्रिज में रख दिया था rasgulla को ना आ, कम से कम दो ढाई घंटे के लिए रख देते हैं, उसके बाद निकाल लेंगे। तो अभी आ, मेरा शुभम ना बहुत टाइम तक लस्सी को मिला रहा था, फिर चीनी डाला था वो भी चेक किया, फिर चीनी कम हुआ था फिर दोबारा डाला। और चीनी का पाउडर मैं बना के नहीं रखी थी ना, ऐसे ही चीनी डाला। और पाउडर डालने से क्या है ना तुरंत हो जाता है, ऐसे चीनी डालने से थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो बस अभी वो टेस्ट करके देख रहा है तो थोड़ा सा चीनी कम था तो दोबारा फिर डाला। और अभी मैं rasgulla दिखा देती हूँ कितना बचा है, इतना ही मेरा rasgulla बचा है। देखो एक टिफ़िन इधर है, एक टिफ़िन इधर है, और एक टिफ़िन मैंने भेज दिया, एक टिफ़िन अभी शुभम लेने आएगा। इतना सारा टिफ़िन टिफ़िन में आ, मैंने डाल के भेज दिया था। बहुत दिन से जो मैं सोच रही थी ना rasgulla बना के देना है, तो फाइनली आज पूरा हो गया और मैं खूब सारा बनाया, सबको दे दिया। तो अभी दूध भी गर्म हो गया था, अभी rasgulla भी शुभम को दोबारा दे दिया। देखो टिफ़िन लेके जा रहा है, और एक बार भैया का घर में गया था, टिफ़िन दे के आया और फिर दोबारा आया, फिर टिफ़िन लेके जा रहा है। तो पानी पानी के लिए बोल रहे थे तो मैंने दे दिया, पी के चला गया। तो अभी ये इसमें मैं डाल के rasgulla रख दिया। अभी मैं नहीं खाऊंगी, मेरा हस्बैंड आएगा ना उसके बाद मैं खाऊंगी। तो अभी मैं परी को दूध पिला देती हूँ और उसके साथ साथ आप सभी को बाय कर देती हूँ। फिर मिलेंगे कल एक न्यू ब्लॉग के साथ। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप सभी लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर लेना। बाय बाय आप सभी को।